इच्परेंशी अप्राइब अ पास्वागत है बसे भारत आपके लिए लाया नहीं है तहरे विए अपना अल्जा है बहुत ही हर याफ्रा आपके लिए हमेशा बहुत ही फार्जनत रही है पहली बार भारत आ रही है, प्रुप्यन कमिशन का अदेश को स्विकार कर देटे बार, आपका भारत आना अनाजी बहुत प्रपुन है, और मैं आपका अदेश से स्वाबत करता हूँ, मैं विशेर सुब्से आपका धन्यवाद करना चाहूँगा कि रहसेना डायलोग के लिए आपका अदेश को सिर्फ भारत के इंट्रलेक्शनल एंड अटेडिमिक लोग के लिए तक्सिम भी भह रहेगी, पूरे विश्व का धान रहेगा कि आज आप हमें क्या संदेश दे रह करने हैं, विशेर सुब्से आपको सुनने के लिए, मैं विशेर सुब्से इससे भी आपाज एक्षिक करता हूँ कि कोरोना के कारणों और बाकिस्तियों के कारणों में दो तीन बार, डेज बदलनी पूरेगी, फिर भी आपने अपने कमिट्मेंट को पराबर को किया और आ काउंसिल के साथ पिछले दिनों हमारी वर्चुल समीर का मुका मिला था हूँ, इंडिया यूग्या अधर हम रूप रूम में मुलागा कर सकते मीटिंग कर सकते तो अच्छा होता हूँ, लेकिन इस पहने मिल की चलते हैं, उन चीज़ों को हम नहीं कर पाए, लेकिन मैं पेशमंती जब आये थे, आपने बहुत ही अच्छी मिटिंग और्गनाइज की और भारत के साथ चर्चा देनेकर के अच्छा उस्कार अपने दिया था, आडिसलिये भी, बस हम बता हूँ कि आपके नित्रुत में भारत और यूग के समंधों नए उचाई में रही है, इस स सुदिख प्राइज कर घस्कूप और अपने कर साईने समय हूपत है, इस कि यूफ प्राइज की बईस्के की है, बस्क्तूब कर अच्ए इस सोब्सक्तू, बस्क्तू आप है इस सहूई है marks the 60th anniversary of the EU-Indian relationship. And I think this relationship is today more important than ever. We have a lot in common. We are vibrant democracies. We are strong supporters of international rule-based order. We are large economies. And we have a lot in common, but we are also facing a challenging political landscape. And therefore, I highly appreciate that this meeting here is possible today and I'm very much looking forward to the Resina dialogue indeed. We will have many topics to discuss, from security to the fight against climate change, but certainly we will look also intensively at technology digitalization and trade, and there I'm very glad that you, Prime Minister, and I agreed to put in place a Trade and Technology Council. The European Union has only one Trade and Technology Council in place and that is with the United States. And I think therefore it is telling that it was so important for us to put up a second Trade and Technology Council with India.